Hello everyone, welcome to my YouTube channel Universe is Unique. आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। सो, आज है Friday February ninth twenty twenty four. English vocabulary में wordoftheday is genial. G E N I A L. Genial का मीनिंग होता है friendly and pleasant, used about a person, प्रसन्नचित्त और मित्रवत। सो genial जो वर्ड है वो किसी भी पर्सन के लिए, व्यक्ति के लिए यूज़ किया जाता है जो कि फ्रेंडली हो और pleasant हो, यानी कि मिलनसार हो, हंसमुख हो, जिसका नेचर फ्रेंडली हो। Someone who is genial is kind and friendly, यानी कि अगर किसी भी पर्सन को हम genial कहते हैं तो इसका मतलब क्या है कि वो काइंड है, फ्रेंडली है, हंसमुख है, मिलनसार स्वभाव का है। सो, ये होता है genial का meaning. Now we move on to synonyms and antonyms of genial. Synonyms of genial are friendly, kind, pleasant, affable, cordial, amiable और चीयरफुल। सो नाउ अब देखिए genial का मीनिंग क्या होता है, उस पर्सन के लिए यूज़ किया जाता है वर्ड जो मिलनसार होता है, हंसमुख होता है, फ्रेंडली नेचर का होता है। सो, उसका ऑपोजिट क्या होगा कि कोई भी पर्सन है अनफ्रेंडली है या रूड है। So now antonyms of genial are rude, nasty, unfriendly, morose और unpleasant. So these all are the synonyms and antonyms of genial. Now we move on to example sentences. So first sentence is the genial host made sure everyone enjoyed the party. यानी कि बहुत ही मिलनसार और हंसमुख होस्ट, होस्ट यानी कि जो एंकरिंग करते हैं होस्ट, उन्होंने ये श्योर किया कि सभी लोगों ने पार्टी में इंजॉय किया, कि कोई भी मतलब ऐसे इंजॉय ना कर रहा हो, ऐसे नहीं कि सभी लोग पार्टी में खुश थे, everyone enjoyed the party. Now second sentence, क्योंकि पता है क्या है, जो होस्ट होता है उसकी बहुत हद तक जिम्मेदारी होती है कि सबको पार्टी में मज़ा आए और सब एक तरीके से उसमें इंजॉय करें। Now second sentence, her genial attitude is her greatest strength. यानी कि उसका जो genial एटीट्यूड है, मिलनसार हंसमुख स्वभाव है, वो उसकी ग्रेटेस्ट स्ट्रेंथ है। Third sentence is the young girl was genial, not rude and obnoxious like her brothers. इस सेंटेंस का मीनिंग है कि जो यंग गर्ल है, छोटी बच्ची है, वो genial है, बहुत ही हंसमुख मिलन स्वभाव की है, मिलनसार है, ना कि रूड है अपने भाइयों की तरह। रूड का मतलब होता है रूखे स्वभाव का और ऑब्नॉक्शियस मतलब अप्रिय, कि जिनको कोई पसंद नहीं करता।
कि वो लड़की genial है, बहुत अच्छे स्वभाव की है, अपने भाइयों की तरह नहीं जो कि रूड और ऑबनॉक्शियस हैं। सो, आज की वीडियो में हमने सीखा englishvocabulary word genial, जिसका मीनिंग होता है मिलनसार, हंसमुख। सो, आज की वीडियो में बस इतना ही। इसी तरह डेली englishvocabulary सीखने के लिए अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe to my channel and press the bell icon for the upcoming videos. That's all for today's video. Thank you so much for watching.